हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं algebra से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हर कंपटीशन एग्जाम के लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं आपको maths ट्रिक बताऊंगा जिससे कि हम इजीली क्वेश्चन को देखकर ही उसका आंसर बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन में हमें दिया है if x plus one upon x जो है फोर के इक्वल है, then x square plus one upon x square किसके इक्वल होगा, हमें ये बताना है। तो सबसे पहले मैं इसका कंसेप्ट बताता हूँ आपको। इसमें जो है हमें साइन का कंसेप्ट ध्यान रखना होगा। देखिए अगर हमारे पास पहले प्लस है और फिर दूसरा भी प्लस है तो जो हम आगे लगाएंगे वो माइनस लगाएंगे। अब वो किस तरह से मैं इसको यूज करेंगे मैं आपको बताता हूँ। अभी आपको ये ध्यान रखना है, अगर दोनों माइनस में है तो हम प्लस लगाएंगे, अगर पहला प्लस दूसरा माइनस है तो भी हम प्लस लगाएंगे, पहला माइनस है दूसरा प्लस है तो भी हम प्लस लगाएंगे। तो उसको याद रखने का एक यही तरीका है कि सिर्फ प्लस प्लस जो है उसमें माइनस होगा, बाकी सारे केसेस में जो है वो प्लस होगा। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे कि क्वेश्चन हमें दिया हुआ है स्क्वायर की फॉर्म में यहाँ दिया हुआ है, हमें इसका आंसर निकालना है। तो यहाँ पर करना क्या है कि जैसे कि यहाँ पर हमें स्क्वायर दिया हुआ है और यहाँ पर दिया हुआ है फोर, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर फोर का स्क्वायर करेंगे। जो भी यहाँ पर है स्क्वायर है तो हम यहाँ स्क्वायर करेंगे इस नंबर का जो भी हमें यहाँ गिवन होगा तो इसका स्क्वायर करेंगे। और उसमें से हमें, क्योंकि देखिए यहाँ पर प्लस है और यहाँ पर भी प्लस है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्लस प्लस होता है तो हम क्या करते हैं माइनस, तो हम इसके आगे साइन लगाएंगे माइनस का, और माइनस का साइन लगा के हम इसमें से टू घटाएंगे अपनी तरफ से। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस टू, तो इस तरह से सिक्सटीन माइनस टू करके आ जाता है हमारे पास फोर्टीन। तो फोर्टीन जो है वो इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर अगर हम चेक करें तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल राइट है। तो मैं आपको दोबारा से बताता हूँ एक बार। देखिए यहाँ पर मैंने आपको साइन का कंसेप्ट समझाया कि आपके पास अगर प्लस प्लस हो तो क्या साइन लगाना आपको माइनस का, माइनस माइनस हो तो प्लस का, प्लस माइनस प्लस का, माइनस प्लस प्लस का। उसके बाद यहाँ पर जो भी फॉर्म है, देखिए यहाँ पर स्क्वायर है तो हम इस वाले नंबर का क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे, और उसमें से क्योंकि प्लस प्लस है तो इसलिए प्लस प्लस के लिए हमें साइन लगाना माइनस का, तो वो माइनस लगाएंगे और आगे हम लगाएंगे टू अपनी तरफ से। फिर फोर का square sixteen, sixteen minus two जो है वो फोर्टीन हो जाता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू में हमें दिया है if x plus one upon x three के इक्वल है then x square plus one upon x square किसके इक्वल होगा। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर यहाँ भी प्लस है और यहाँ भी प्लस है, तो प्लस प्लस के लिए हम क्या करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्लस प्लस के लिए हम क्या करेंगे माइनस करेंगे। तो हमें जो भी नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है पहले हम वो लिख लेते हैं, यहाँ पर थ्री लिखा हुआ है, ठीक है, और उसके बाद ये स्क्वायर की फॉर्म है तो हम यहाँ पर स्क्वायर करेंगे, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ प्लस प्लस जो है वो माइनस होगा तो यहाँ पे माइनस का साइन लगाएंगे और टू अपनी तरफ से लगाएंगे यहाँ पर इस तरह से।
तो यहाँ पर थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा? Three into three minus two तो थ्री थ्री जो हो गया नाइन नाइन माइनस टू तो नाइन माइनस टू हो गया सेवन के इक्वल। तो यहाँ पर देखें ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल राइट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें दिया है if x minus one upon x four के इक्वल है then x square plus one upon x square किसके इक्वल होगा? तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पर पहले साइन माइनस का है और दूसरा साइन प्लस का है। तो मैंने आपको बताया था कि अगर पहला साइन माइनस का हो, दूसरा साइन प्लस का हो तो हम कौन सा साइन यूज़ करेंगे? प्लस का साइन यूज़ करेंगे, ठीक है? तो इसी का यूज़ करते हुए मैं क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। सबसे पहले देखिए यहाँ पर फोर लिखा हुआ है तो मैं यहाँ फोर लिख लेता हूँ। उसके बाद ये स्क्वायर की फॉर्म में है तो ये स्क्वायर हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है? और उसमें से जैसे कि मैंने आपको बताया था कि माइनस और प्लस जो है उसके लिए प्लस का साइन यूज़ होगा और यहाँ पर लगाएँगे टू अपनी तरफ़ से, ठीक है? तो यहाँ फोर का स्क्वायर यानी कि फोर इंटू फोर और फिर प्लस टू तो फोर फोर जो हो गया सिक्सटीन सिक्सटीन प्लस टू यहाँ पर हो जाता है आंसर एटीन। तो यहाँ पर एटीन जो है वो इसका राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दिया है if x plus one upon x जो है वो टू के बराबर है then x की cube plus one upon x की क्यूब किसके बराबर होगा? अभी तक जो हमने क्वेश्चन किया है वो यहाँ पर स्क्वायर था, अब यहाँ पर जो है वो क्यूब आ गया है। तो सबसे पहले तो हमने यही ध्यान रखना है कि यहाँ पर प्लस का साइन है और यहाँ पर प्लस का साइन है तो प्लस प्लस जब होता है तो हम माइनस यूज करते हैं। देखिए यहाँ पर कि अगर प्लस प्लस होता है तो हम माइनस साइन यूज करते हैं। अब एक चेंजेस यहाँ पर ये हुआ है कि यहाँ पर क्यूब हो गया है, तो इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले हम ये जो नंबर है उस वो लिखेंगे। पहले यहाँ स्क्वायर होता था तो हम स्क्वायर यूज करते थे इस पर, लेकिन अब हम टू के ऊपर जो है वो जो है थ्री यानी कि ये इसकी क्यूब लगाएँगे, टू की क्यूब वो यूज करेंगे इस तरह से। देखिए जैसे कि हम यहाँ लिखेंगे टू ये वाला नंबर और यहाँ पर क्यूब है तो इसके लिए यहाँ पर हम क्यूब लगाएँगे। फिर उसके बाद जैसे कि हम जानते हैं प्लस प्लस जो है वो माइनस होता है, फिर माइनस का साइन यूज करेंगे। तो यहाँ पर जो नंबर है वो पहले हम टू लेते थे, अब यहाँ पर टू ले, टू नहीं लेना है। तो यहाँ पर देखिए ये थ्री है और ये टू है, तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाता है सिक्स। तो टू थ्री था सिक्स, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे सिक्स। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो टू की क्यूब मतलब two into two into two minus six, तो टू टू जा फोर टू जा एट, एट माइनस सिक्स यानी कि किसके इक्वल हो जाता है, टू के इक्वल हो जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, टू। एक बार मैं आपको दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए जैसे कि प्लस प्लस के लिए हम माइनस का साइन यूज करेंगे, एक तो मैं ये ध्यान रखना है। फिर हमने ये जो नंबर था वो हमने यहाँ लिया और यहाँ पर क्यूब लिखा हुआ है, एक्स की क्यूब है, तो यहाँ पर टू की क्यूब करेंगे। प्लस प्लस माइनस होता है तो माइनस का साइन यूज करा। अब यहाँ पर पहले हम टू यूज करते थे, अब टू यूज ना करके हम क्या करेंगे, इसको और इसको मल्टीप्लाई करा लेंगे तो थ्री टू जा सिक्स होता है, तो वो सिक्स जो है वो हम इसमें से लेस कराएँगे तो टू की क्यूब हो गया एट, एट में से सिक्स गए टू, तो इस तरह से इसका राइट आंसर जो है वो टू हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया है if x minus one upon x जो है फाइव के इक्वल है then x की cube minus one upon x की क्यूब किसके इक्वल होगा? तो हम जैसे यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ पे दोनों माइनस हैं तो जब दोनों माइनस होते हैं तो हम क्या, कौन सा साइन यूज करेंगे? प्लस का साइन यूज करेंगे। तो हम इसमें प्लस का साइन यूज करेंगे, बाकी क्वेश्चन वैसे ही करना है जैसे हमने पहले किया था। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि फाइव लिखूंगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मैंने फाइव लिखा, क्योंकि यहाँ पर क्यूब है तो यहाँ पर फाइव का क्यूब करेंगे। फिर उसके बाद जो माइनस माइनस है वो हमारे प्लस होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर प्लस का साइन यूज करूंगा। उसके बाद क्या करना है मुझे, ये जो नंबर है थ्री और ये जो नंबर है फाइव, इसको आपस में क्या करूंगा मैं मल्टीप्लाई कर लूंगा। तो थ्री फाइव जा यहाँ हो जाता है फिफ्टीन, तो यहाँ फिफ्टीन लिख देंगे। बस अब इसको सॉल्व करना और आंसर आ जाएगा। तो five multiply five multiply five और यहाँ पर प्लस फिफ्टीन, तो ये हो गया one twenty five plus fifteen. तो जब ऐड कर लेते हैं तो आ जाता है हमारे पास वन फोर्टी। तो ये वन फोर्टी जो है वो उसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर चेक करें तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल राइट है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें दिया है if x plus one upon x three के इक्वल है then x की four plus one upon x की फोर किसके इक्वल होगा। तो अभी तक हमने यहाँ पर जब स्क्वायर था तब क्वेश्चन किए और क्यूब था तब क्वेश्चन किए। अब यहाँ पर क्या है, फोर दिया हुआ है, तो फोर को हम सबसे पहले ब्रेक कर लेते हैं। देखिए इस तरह से मैं फोर को लिख सकता हूँ। फोर जो है वो किसके इक्वल होगा, टू मल्टीप्लाई टू, इस तरह से इसको लिखा जा सकता है। तो हम इसको क्वेश्चन को दो तरीके, मतलब दो बार सॉल्व करेंगे इसको किस तरीके से। सबसे पहले आप क्या कीजिए, ये मान के कीजिए कि x की पावर टू है यहाँ पर, ठीक है, x की पावर क्या है, सिर्फ टू है। और फिर दोबारा से हम इसी को यूज करेंगे। देखिए किस तरह से, सबसे पहले ये देखिए कि यहाँ प्लस है और यहाँ भी प्लस है, और जब दोनों तरफ प्लस होता है तो क्या होता है, माइनस। हम माइनस का साइन यूज करते हैं। देखिए मैंने बताया था यहाँ पर आपको कि अगर दोनों तरफ प्लस है तो माइनस का साइन यूज करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ लिखूंगा थ्री जो लिखा हुआ है, और यहाँ पर फोर को मैंने टू इंटू टू में ब्रेक किया है तो यहाँ पर मैं टू यूज करूंगा सबसे पहले, और उसके बाद तो प्लस प्लस जो है वो माइनस होते हैं, तो इसके लिए है माइनस का साइन। और फिर यहाँ पर जब अभी मैं x की पावर टू इस तरह से मैं इसको यूज करते हुए चल रहा हूँ, तो जैसे मैंने क्वेश्चन x की पावर टू करके किया था बिल्कुल वैसे कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे थ्री का मैंने स्क्वायर किया पहले, उसके बाद माइनस और टू अपनी तरफ से लगाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या बच जाता है कि थ्री थ्री जा नाइन, नाइन माइनस टू यानी कि सेवन बन जाता है इसका। उसके बाद देखिए ये सेवन हो गया। अब यही वाला सेवन हमने आगे लगाना है दोबारा से। अब फिर दोबारा से मैं x की पावर टू जो है जिस तरीके से करते हैं उसी तरीके से करूंगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अब हमारे पास नया नंबर सेवन है तो हम सेवन पे यहाँ स्क्वायर चढ़ाएंगे, फिर प्लस प्लस माइनस होते हैं तो वो माइनस लगाएंगे, फिर टू लगाएंगे अपनी तरफ से जैसे हम सॉल्व करते हैं इसको। और सेवन का स्क्वायर हो जाता है फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन माइनस टू यानी कि क्या बन जाता है फोर्टी सेवन। तो फोर्टी सेवन जो है वो उसका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल राइट है। तो मैं आपको दोबारा से एक बार समझा देता हूँ कि ये जो X की पावर फोर है, इसको हमने इस तरह से लिखा है x की पावर टू और x की पावर टू मानकर इसको सॉल्व करा तो हमारे पास आंसर आया सेवन ठीक है? उसके बाद फिर अगला x की पावर टू फिर दोबारा ये वाले इसको सॉल्व किया x की पावर टू मानकर, लेकिन हमने तीन यूज़ ना करके यहाँ पर पहले तीन था, तीन का वो क्या बन गया? सेवन हो गया, थ्री, सेवन सात बन गया। अब वो सेवन मानकर आगे करा, जैसे हम x की पावर टू का यू, टू का सॉल्व करते हैं, ठीक है? और उसको सॉल्व करके जो है हमारे पास आंसर आ जाता है फोर्टी सेवन। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें दिया है if x plus one upon x three के इक्वल है then x की power five plus one upon x की पावर फाइव किसके इक्वल होगा? तो सबसे पहले हम यहाँ देखें तो यहाँ प्लस है, यहाँ पर भी प्लस है, तो प्लस प्लस जो है हम उसको सॉल्व करते हैं, उसमें यूज करते हैं साइन माइनस का, ठीक है? तो हम माइनस का साइन यूज करेंगे। तो जैसा कि यहाँ पर लिखा है x की पावर फाइव, तो मैं x की पावर फाइव को किस तरह से सॉल्व करूँगा कि एक बार x की पावर टू और एक बार x की पावर थ्री, तो टू प्लस थ्री यह क्या हो जाता है, फाइव हो जाता है, ठीक है। लेकिन आपको इसमें ध्यान ये रखना है कि हम इस तरह से नहीं लिख सकते फोर या वन, इसमें नहीं तो वन के फॉर्म में नहीं तोड़ना इसको, वन के अलावा कोई भी फॉर्म बन रहा है उसमें इसको तोड़ के कर सकते हैं। तो फाइव को हम कैसे लिख सकते हैं, टू और थ्री की फॉर्म में यहाँ लिखेंगे, प्लस हो जाता है, ठीक है। तो x की पावर टू जैसे हमने सॉल्व किया था और x की पावर थ्री जैसे हमने सॉल्व किया था पीछे, इस तरह से इसको दो बार सॉल्व करना है, ठीक है। अब सबसे पहले हम x की पावर टू के अकॉर्डिंग सॉल्व कर लेते हैं। तो x की पावर अगर टू होती है तो हम क्या करते हैं, इसमें ये नंबर ले लेते हैं पहले, ठीक है, और क्योंकि x की पावर टू मान के चल रहे हैं तो फिर टू लिखेंगे यहाँ, फिर प्लस प्लस जो है माइनस था तो माइनस यूज करेंगे और फिर टू हम अपनी तरफ से लेते हैं, तो यहाँ हो जाता है थ्री थ्री जा नाइन, नाइन माइनस टू यहाँ हो जाता है हमारे पास सेवन। इसको मैं फर्स्ट मान लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं इसको आगे सॉल्व करता हूँ। अब क्यूब मान के मैं इसको सॉल्व करूंगा, x की क्यूब, तो क्यूब में हम क्या करते थे, जो भी यहाँ नंबर होता है, ठीक है, हम उसका क्या कर लेते हैं, क्यूब कर लेते हैं यहाँ पर, और उसके बाद माइनस का साइन, क्योंकि प्लस प्लस माइनस होते हैं, उसका यूज किया मैंने। अब क्यूब में उसके बाद क्या करते हैं, ये जो थ्री है, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम इससे, थ्री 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 जा क्या हो जाएगा यहाँ नाइन किया था हमने पीछे, आप चेक करना कि x की पावर जो थी थ्री थी, इस वाली पावर को हमने जो भी नंबर गिवन था उससे मल्टीप्लाई किया था, तो थ्री थ्री जा हो गया नाइन, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नाइन लिखेंगे। और उसके बाद थ्री की क्यूब क्या हो गया, twenty seven, twenty seven minus nine, तो इस तरह से ये सॉल्व करके हो जाता है एटीन। तो इसको मैं सेकंड मान लेता हूँ। अब क्या करेंगे, हम मल्टीप्लाई कराएंगे फर्स्ट और सेकंड की, हम मल्टीप्लाई कराएंगे यहाँ पर, तो यानी कि सेवन इंटू में एटीन, तो सेवन इंटू में एटीन करके आ जाता है मेरे पास वन ट्वेंटी सिक्स। तो इसमें से हमें क्या करना है, वो जो गिवन नंबर था वो हमें माइनस करना है। हमें, हमारे पास गिवन नंबर जो था वो थ्री था, यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में। तो ये थ्री मुझे इसमें से क्या करना है, माइनस करना है। तो 126 में से जब थ्री लेस होंगे तो क्या बचेगा, 123। 126 में से थ्री गए 123। तो 123 जो है वो इसका रियल आंसर है। तो अगर ऑप्शन में चेक करें तो ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल राइट है। मैं आपको एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ किस तरह से मैंने इसको सॉल्व किया। ये जो हमारे पास x की पावर फाइव थी, हमने इसको x की पावर टू और x की पावर थ्री इस तरह से ब्रेक किया। पहले हमने x की पावर टू के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व किया। तो x की पावर टू के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, जो भी यहाँ नंबर होता है उसका हम स्क्वायर करते हैं और उसमें से टू माइनस करते हैं। तो मैंने उसका स्क्वायर किया, उसमें से टू माइनस किया तो सेवन आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं कि अब x की पावर थ्री को जिस तरह से सॉल्व करते हैं वो करेंगे। तो इसके लिए हम जो भी गिवन नंबर होता है उस पर ये पावर लगा देते हैं, ठीक है। तो मैंने थ्री की पावर थ्री बना दिया, फिर उसके बाद प्लस प्लस माइनस होता था वो माइनस लगाया, और फिर उसके बाद क्या करते हैं, ये वाला जो पावर है उसको मल्टीप्लाई करते हैं गिवन नंबर से। तो ये पावर थ्री है तो थ्री इंटू थ्री हो गया नाइन, तो थ्री की क्यूब में से नाइन को लेस किया तो आ गया एटीन। उसके बाद हमें क्या करना है, इन दोनों नंबर्स की मतलब फर्स्ट और सेकंड जो मैंने माने इनको मल्टीप्लाई करेंगे और गिवन नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो गिवन नंबर हमारा थ्री था, तो सेवन इंटू एटीन करके आया one twenty six, one twenty six में से ही जो गिवन नंबर थ्री था ये मैंने लेस कराया और उसके बाद मेरे पास आंसर आ गया वन ट्वेंटी थ्री, जो कि इसका राइट आंसर है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।